लो बस अब यही देखना रह गया था कि अब ये हमें ब्रश करती हुई भी और दिखाएगी, यानी कि अपनी जनता को ये सिखाएगी कि फ्रेंड्स ब्रश कैसे करते हैं। मतलब लोगों को ब्रश करना नहीं आता, अब सीखो भाई अपनी Chalu Appi से ब्रश कैसे करते हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली मेरी video की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। और इसके पहले के जितने भी वैलिड पॉइंट हैं, हम इससे पहले वाले जब पॉडकास्ट अपलोड कर चुके हैं उसमें हमने बहुत सारे जेन्युइन कुछ इन्फॉर्मेशन भी दी है और कुछ पॉइंट्स भी जो है ना वो कवर किए हैं, तो प्लीज़ उसको ज़रूर सुनिएगा, तभी आपको ये इससे आगे सुनने में मज़ा आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सहरी का टाइम हो गया, घूम फिर के आ गई है, जो रिश्तेदार थे उनके घर से घूम फिर के आ गई और कह रही हैं कि मुझे क्रेविंग हो रही है दही बड़े की। भाई ये डाइट कर रही है ना, ये जो ना इसने अपनी अम्मी की झूठी कसम खा के ये सोच लिया है कि भाई बस मैं मीठा छोड़ दूँगी तो कम हो जाएगा। मीठे के अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको अवॉइड करनी होती है अगर आपको वाकई अपने आप पर कुछ ध्यान देना है। P C O D, P C O S जो भी कुछ है ना, उसको अगर सही करना है या बैलेंस करना है तो बहुत सारी चीज़ें अवॉइड करनी पड़ती है। तो अब कह रही है मुझे क्रेविंग हो रही है तो मैं लस्सी पी लेती हूँ। अब ये एक बात बताइए, जो लस्सी का ग्लास इन मैडम ने हाथ में ले रखा है तो कोई इनके लिए फीकी अलग से बना कर देगा? एक्चुअली ये बने बनाए होते हैं, इनमें क्या है वो डाल दी जाती है और ऊपर से मलाई जो है ना वो ऊपर से डाल दी जाती है और जब उनको दिया जाता है, क्योंकि लखनऊ में ऐसे बहुत होते हैं कि तैयार हुई और आपने लिया और पी लिया। बहुत सारी जगह ऐसी होती है कि हैंड टू हैंड तैयार करके दी जाती है, लेकिन उसमें जो सौंधापन होता है ना आपका, ये जो कुल्हड़ का सौंधापन आता है वो नहीं आपको मिल पाएगा, क्योंकि अगर आप तुरंत डाल कर देंगे तो उतनी जल्दी नहीं आता। लेकिन अगर आप जो है ना उसको कोई घंटे दो घंटे उसमें रखा हुआ हो तो वो उससे सौंधापन बहुत अच्छे से आता है। तो इनके लिए भाई स्पेशली मीठी नहीं बना के फीकी बनाई है उन्होंने, कि चीनी नहीं डाली है और कितनी ओवर एक्टिंग कर रही है। हाँ सही है, इसका जो सौंधापन है ना उससे ये पिया जा सकता है। झूठी बताती क्यों नहीं हो कि इसमें चीनी ऑलरेडी है, यानी कि ये मीठी लस्सी है। अब बस यही बाकी रह गया है कि फ़ोन जो है वो सामने वॉश बेसिन पे रख दो और फिर टूथब्रश पे जो है कोलगेट या ब्रश जो भी कुछ वो टूथपेस्ट होता है उसको लगाओ और फिर उसको करते हुए भी दिखाओ। छी, इससे बुरा और कंटेंट नहीं बना सकती थी और कुछ दिमाग में नहीं आया। अब देखो भाई सुबह सुबह हो गई है, सुबह उठ गए हैं, अब अपनी ननद को रिसीव करने के लिए निकल पड़ी हैं। और हाँ अब नहीं शूट करा लेकिन टिंट लगा के निकली हैं। चलिए यकीन नहीं होता ना, <laughs> स्क्रीन की तरफ देखिए। देखिए भाई पहले ये एक फ़ोटो देखिए, जब ये सहरी में कह रही हैं कि अब एक घंटा है उनकी फ़्लाइट को आने में, तब होठ जो है वो नेचुरल दिखाई दे रहे हैं, यानी कि बिना टिंट के दिखाई दे रहे हैं। अगले सीन में जब रेडी होकर निकली हैं तो होठों पे टिंट आ गया है और गालों पे भी टिंट आ गया है। अभी ये पिक्चर देखिए और इसके बाद अब ये वाली पिक्चर देखिए, गाल भी गुलाबी हो रहे हैं और होठ भी गुलाबी हो रहे हैं। और पुख्ता सबूत देने के लिए चलिए एक स्क्रीनशॉट और लगाया है आपकी सुविधा के लिए, क्योंकि हम जब टिंट गालों पर लगाते हैं ना तो उससे हमारी जो फिंगर है उस पर टिंट का कलर आ जाता है। अब ये पिक्चर देखिए, है ना कितनी बड़ी झूठी धोखेबाजी है। ये इन फिंगर से इसने गालों पर टिंट लगाया है, इसलिए ये जो फिंगर है ये पिंक कलर की हो रही हैं। और दोनों ही इतने बेशरम हो रहे हैं अपना कंटेंट क्रिएट करने के चक्कर में, अपने व्लॉग बनाने के चक्कर में, पैसा छापने के चक्कर में, कि अगर वो पर्दा करती हैं और पर्दे में रहती हैं, इनकी फ़नी की बहन और इनकी ननद, और वो व्लॉग में नहीं आती हैं, ना वो अपने बेटे के व्लॉग में आती हैं, ना इनके व्लॉग में आती है। इन्होंने इवन उन्होंने तो शादी तक पे भी ये बोल दिया था कि कहीं पर भी अगर मेरी video वगैरह बनाओ तो मेरा फेस मत दिखाना। उसके बावजूद भी उनको दूर से शूट करते हुए आ रहे हैं। अरे भाई, थोड़ा सा मूवमेंट अगर शूट नहीं भी करोगे तो तुम्हारा क्या ही हो जाएगा। हालांकि उन्होंने अबाया पहना हुआ है और मास्क भी पहना हुआ है, बट जब उनको कंफर्टेबल नहीं होता और वो नहीं आना चाहते हैं तो तुम्हें रिकॉर्ड करने की ज़रूरत ही क्या है। बच्चे आ रहे हैं, आपके बहनों ही आ रहे हैं, तो उससे भी पता चल सकता है ना कि हाँ भैया ये लोग आ गए हैं। तो एयरपोर्ट से रिसीव करके अब आ गए हैं हम वापस से कानपुर, और कानपुर में जेड स्क्वायर से उनको जो है कपड़े वगैरह दिला दिया है। तो इनकी जो सिस्टर है उन्होंने अबाया उतार दिया है, तो पीछे अगर उनका पिक आ गई है तो देखो वहाँ पर उन्होंने ब्लर कर दिया, क्योंकि बहुत सख्ती इस चीज़ के लिए उनको सख्त तरीके से इंस्ट्रक्शन दी गई है कि मुझे कहीं पर भी आप जो है फेस मेरा रिवील नहीं करोगी। उसके बावजूद भी अपने व्लॉग बनाना और अपना कंटेंट बनाना जो है ना वो पीछे नहीं हटता इनका। इतनी बेडशीट, इतने ब्लैंकेट, इतने पर्दे, इतने सब कुछ खरीदती रहती है, फिर भी इन पर कमी रहती है। मुझे समझ में नहीं आता। अभी एक डेढ़ साल तो इनकी शादी को, और लोगों के तो चार चार साल, दो दो तीन तीन साल जो है ना पर्दे भी चल जाते हैं और बेडशीट भी एक एक साल तो चली जाती है ना। किसकी फट जाती है साल भर से पहले बेडशीट, जबकि इनके पास तो बहुत सारी हैं। हाँ, अगर किसी के पास दो हों तीन हो कि वो जल्दी जल्दी उतर रही हैं, जल्दी जल्दी धुल रही हैं, तो मे भी शायद साल भर से पहले ही फट जाएँ। जा नमाज बिछा के घर आके नमाज के लिए खड़ी हो गई है, तो नमाज के में पैर दिख रहे हैं, जा नमाज बिछी हुई दिख रही है, लेकिन पहले शूट कर रही है। वाह रे पक्की सच्ची मुसलमान, लानत भेजता होगा अल्लाह ताला तुम पर इस तरह से शूट करते हुए, इबादत को दिखाते हुए। हीना खान है, गौहर खान है, और भी कई सारे, और एक नौशीन है जो ये रिश्ता क्या कहलाता है, मैं जो उनकी ननद बन रही थी ना नौशीन, वो उनकी भी आप व्लॉग्स देख सकते हैं, बहुत अच्छे वो भी व्लॉग्स बनाती हैं। लेकिन इनकी तरह से जो ना इतना नहीं हरकत कोई करता कि वो जो ना इबादत में भी जो है ना हर चीज़ को, कैमरे को और व्लॉगिंग को शामिल करे। शर्म आनी चाहिए मुझे तो इनको, पता नहीं क्या इनको इतना टोके लोग, इतना टोके, उतने ही ये लोग और ढीठ होते चले जा रहे हैं। इफ्तार से दस मिनट पहले उठे हैं, मतलब ये आके वापस से आके सो गए हैं, तो क्या काम तो खैर क्या ही कराएंगे। फेस देखो सूजा हुआ है मैडम का भी, अगर वो कह रहा है कि मैं सोया था तो ये मैडम भी सोई है लगातार। किसने कहा था रात भर जागो और लखनऊ में घूमो और फिर घर पे आके ससुराल में इफ्तार से दस मिनट पहले सोकर उठ के आओ। वाह अरे अच्छी बहू, बहुत अच्छी बहू है। और वो जो बच्ची है ना शहर की बहन, उसने पहली बार रोज़ा रखा है। पता हमारे यहाँ ऐसा होता है कि अगर पहली बार रोज़ा रखो तो उसको कुछ गिफ्ट देते हैं, कुछ कपड़े दिला दो या उसकी पसंद का कुछ दिला दो। लेकिन Chalu Appi को ये बात समझ में नहीं आई है। वैसे तो वो बहुत कंटेंट क्रिएट करती है, लेकिन इतनी बुद्धि में नहीं आया कि उस बच्ची को कुछ गिफ्ट दे दे, उसने पहला रोज़ा रखा है। अब बहुत ज़्यादा नहीं कर सकते, बहुत लोग दावत नहीं कर सकते या कुछ भी नहीं कर सकते, तो जो बच्चे होते हैं ना उन लोगों के वो ऐसे ही रख लेते हैं बेचारे। नॉर्मली तो जब पहला रोज़ा रखते हैं तो बड़े अच्छे से दावत वगैरह करते हैं, रिश्तेदारों को बुलाते हैं, रिश्तेदारों को खाना खिलाते हैं, तो दावत के हिसाब से रखा जाता है मतलब पहला रोज़ा। और वो जो बच्चा होता है, जो भी लड़की हो लड़का हो, उसको जो है ना फूल मालाएँ डालते हैं, नोट बल्कि मामाओं के घर से तो नोटों की मालाएँ भी आते हैं, वो भी डालते हैं, नए अच्छे कपड़े पहनते हैं, लड़कियाँ मेहंदी लगाती हैं। तो बहुत ही अच्छी तरीके से मुझे याद है जब मेरा भी रोज़ा रखाया था और बहन भाइयों का भी रोज़ा रखाया था। लेकिन नहीं अगर कोई अफोर्ड कर पाते हैं तो बेचारे बच्चे जो है ना, जो मतलब एक लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास से भी नीचे अगर होते हैं तो वो इसी तरह से रख लेते हैं। लेकिन एक छोटा मोटा सा गिफ्ट तो बनता ही है ना Chalu Appi की तरफ से। अब देख लो बैठ के बता रही है ना, वहाँ से आने के बाद होश ही नहीं था और इफ्तार से दस मिनट पहले इस लड़की को भेज के अम्मा ने उठवाया। देखा, शर्म आनी चाहिए तुम्हें। और उसके बाद जो है महारानी को चाय चाहिए थी, तो जो उनकी बाजी है रुखसाना बाजी, उन्होंने चाय बना के भी भेज दी है। तो मैंने इस लड़की से कहा जाके टोस्ट ले आओ, तो वो उसने आके कुछ कहा तो उसको देखो री एकदम से रीशूट करवाया है। कहते कि इसने बहुत ही प्यारी बात कही है, तो हमने सोचा आपको भी बता दें। उसने ये कहा था कि वो टोस्ट लेने के लिए नीचे गई होगी, तो उनकी सास ने कहा है कि दो ले जाओ कोई बात नहीं, एक हमारी तरफ से खा लेंगी, तो उसको रिपीट करवा के कहा है। बस इतने से, से खुश हो गई। अगर एक अच्छी बहू बन के कहोगी ना तो वो अपनी जान तक निकाल कर तुम्हें दे देगी, वो ऐसे इंसान है जितना मैंने आपके व्लॉग के थ्रू उनको जाना है। लो भाई एक और नया झूठ, कहते हैं फनी तुम नहीं खाती हो ना, तुम कुछ भी नहीं खाती हो। ओह my God, कुछ नहीं खाने का ये नतीजा है। और कितना खाती है, कैसे खाती है, वो सारा का सारा खुद शूट भी करती रहती है। दोनों ही शूट करते रहते हैं और दोनों दिखाते रहते हैं। उसके बावजूद भी सरेआम जो है व्लॉग में ये कहते हुए कि तुम कुछ नहीं खाती हो, इनको शर्म नहीं आई ये झूठ बोलते हुए। अपने वहाँ की लैंग्वेज में बोल रहे हैं, पापा कह रहे हैं इनको कुछ खिलाओ, दुबली हो गई हैं। मतलब पापा सचमुच में मजाक कर रहे हैं कि इनको इतना भी आइडिया नहीं आया। अब वो जो लड़का था इनके यहाँ काम कर रहा था, जो फिजिकली चैलेंज था, जिसको शायद सुनने बोलने में कुछ प्रॉब्लम थी, उसको इशारे से कुछ कह रहे थे, तो उनको शायद कपड़े वपड़े इन्होंने पैसे दिए होंगे कि कपड़े वगैरह ले आओ, तो उसको कह रहे हैं कि इनसे कहो कि ईद पर भी आए और हमें दिखाएं कि कैसे लग रहे हैं ये कपड़े पहने हुए। तो इसका मतलब इन्होंने जता दिया कि ये कपड़े हमने इनको दिलवाए हैं और बनवाए हैं। कह रही है दिखाओ तो, तो उन्होंने पिन्नी से निकाल कर भी दिखा दिया। अरे भाई इतने से समझ में आ गया था तुमने दिलवाए हैं, क्यों निकाल निकाल के भी दिखा रहे हो। अब वहाँ घूम के, रात भर वहाँ घूम के, फिर दिन भर में यहाँ पे सो के, रोज़ा इफ्तार करके फिर निकल पड़ी है सवारी घूमने फिरने के लिए। हाँ डॉटर खाला के घर नहीं जा रही है इस बार, क्या चक्कर क्या है? डॉटर खाला का घर एक बार भी नहीं दिखाया और ना ही एक बार भी गई है, लेकिन अम्मा के घर लगातार चक्कर कट रहे हैं। कल भी आ गई थी अम्मा के घर, आज भी आ गई है, फिर एक रात वहाँ गुजरने चली गई थी, तो अब अम्मा को देखने के लिए आ गई क्योंकि अम्मा का हाथ कट गया था ना, तो अम्मा से पूछने आ गई है कि कैसी तबीयत है। तो वहीं सारे लोग बैठे हुए भी मिल गए हैं, तो बड़ा मज़ा आ रहा गप्पे लड़ाने में। और ये भूल गई है कि घर में वहाँ पे बच्चे भूखे बैठे हुए हैं और वहाँ जो है सास काम कर रही है, बच्चों को खाना सर्व करके दे रही है, क्योंकि इस टाइम तक तो रुखसाना बाजी भी अपने घर रुखसत हो जाती हैं, क्योंकि उनके भी अपने बच्चे हैं। तो कम से कम ननंद आई है, उनके साथ टाइम स्पेंड करो, अपनी सास के साथ टाइम स्पेंड करो। उनको खाना जब बन चुका है, तुमने तो बनाया नहीं है, तो एटलीस्ट उसको सर्व करके ही दे दो उनको। और ऐसे ही फ़नी है जो कैमरा लेके उसका कैमरामैन बन के पीछे पीछे घूमता रहता है। भाई घूमे भी क्यों नहीं, इतना सारे अच्छे से लाड प्यार से पाल जो रही है ना, उसको अच्छी परवरिश जो दे दी ना, जैसे माँ बाप अपने बच्चों को परवरिश देते हैं, उनके ऊपर खर्चा करके। कह रही है बेटी खाला का यहाँ पे रोज़ अफ्तार था, मैं आई नहीं पाई थी, मैं सो गई थी। भाई वो जब सो जाओगी तो तुम्हें क्या ही पता चलेगा किसी भी चीज़ का। देखो एक बार फ़नी ने टोका है, जब तक चाय नहीं बनी थी, लेकिन फ़नी ने टोका है चले, तो कहती है बस बैठ के बातें कर रहे हैं, अच्छा लग रहा है। और उस दौरान वो लड़की जो मेहर है वो चाय बनाने के लिए बैठी है, तो पहले चाय बनी है, फिर चाय पी है, उसके बाद निकले और वहाँ वो बच्चे भूखे बैठे हैं। जबकि वो कह रहे थे ना कि हम आपका इंतज़ार, अरे हमारा इंतज़ार भी नहीं किया, तो कहते हैं कि हमारे तुम्हारा इंतज़ार क्या करें, हमें बहुत ज़ोर से भूख लगी थी। भाई वो छोटे छोटे से बच्चे हैं, वो तुम्हारी तरह के तुम्हारे लिए क्या रुके रहेंगे? तुम तो मुंह उठा के बाहर निकल पड़े घूमने के लिए। तुम टाइम से तुम्हारा ना सोने का पता है, ना उठने का पता है, ना घर आने का पता है, ना कहीं रुकने का पता है, ना घर में ढंग से टाइम स्पेंड करने का पता है, ना किसी की आओ तवज्जो करने का पता है। देखो डॉक्टर खाला ने कहा मुझे भी छुड़वा देना, दस बज रहा है, मतलब रोज़ा खोलने के बाद नानी के यहाँ बैठी हुई है, घर की कोई फिक्र नहीं है। अब अब एक बात बताओ, गाँव है, गाँव में लोग जल्दी सो जाते हैं क्योंकि शहरी में भी उठते हैं, और वो बच्चे आए हैं, हो सकता है उन बच्चों को भी जल्दी सोने की आदत हो क्योंकि स्कूलिंग भी होता है। तो क्या तुम्हारे लिए दस बजे तक बैठे ही रहेंगे क्या? आप लोग आओगे घूम फिर के फिर आपके साथ खाना खाएंगे। ऊपर से कहता है मामी तुम्हारी वजह से तो भाग कर आई है और तुम लोग मामी के बगैर खाना खाने बैठ गए, गेट लॉस्ट। अरे बेवकूफ़ आदमी, ये तो देख कम से कम कि वो कम से कम घर में टिके, इन बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करे, इनकी मम्मी के साथ टाइम स्पेंड करे, तुम्हारी मम्मी के साथ टाइम स्पेंड करे, उस नानी के साथ जिनके पास से होकर आई हैं, उन खाला के पास जिनके पास से होकर आई हैं, उनके पास तो डेढ़ दो महीने से रह ही रही थी ना वहाँ पर दिन रात। अब देखो खाना लाने के लिए कहा है तो कुकर उठा लाई है और कुकर पूरा सना हुआ है दाल से। देखा अब दाल से सना हुआ है, व्लॉग शूट हो रहा है, तो कम से कम क्या इनके घर में सर्विंग बाउल नहीं है क्या? मुझे समझ में नहीं आता, या इन्हीं को ही अकल नहीं है इस चीज़ के लिए। दाल का कुकर पूरा सना हुआ था, तो क्या वो जो दाल ज़्यादा बड़ा कुकर भी नहीं लग रहा, तो इसका मतलब क्वांटिटी उसमें कम ही होगी, तो क्या वो सर्विंग बाउल में पलट कर नहीं आया जा सकता था? उस लड़की से कह रही हैं जो शहर की छोटी बहन है, कैसा लगा तुम्हें रोज़ा रख के? तो कहती है शाम को पाँच बजे के बाद मुझे थोड़ा सा प्यास का एहसास हो रहा था। भाई यह तुम्हारी तरह थोड़ी ना रोज़े रखो, पूरा दिन सो, ना भूख लगेगी ना प्यास लगेगी। वो बच्चे हैं, वो दिन भर में काम भी करते हैं, इधर से उधर भी घूमते हैं, और उसके बाद भी देखो उसकी हिम्मत देखो कितनी छोटी है, और उसके बाद भी उसने रोज़ा रखा हुआ है। तुमसे तो लाख दर्जे बेहतर है। देखो अब फिर निकल पड़ी घूमने के लिए, बच्चों को बिठाया और फ्रूटी लेने के लिए गाड़ी में से घूम के, मतलब वो दुकान जो है थोड़ी सी तो दूरी पे ही होगी जो गाड़ी में बैठ कर आई है बच्चों को लेकर। तो कहते हैं बच्चों के लिए भी और बच्चों की मामी के लिए भी। और ये जो फ्रूटी होती है ना, इसमें दुनिया भर का मीठा होता है, और ये पी लेगी बड़े आराम से। और फिर वो कसम वसम गई भाड़ में। अब देखो वहाँ पे बच्चों के साथ बैठ के जब बातें हो रही हैं, साफ दिखाई दे रहा है कितनी बोर हो रही है ये, इसको मतलब बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है यहाँ पे बैठ के। और बच्चों के साथ ही बैठी है, लेकिन एक बार भी ये नहीं बताया कि हमने व्लॉग नहीं शूट करा, अब हम जो है ना थोड़ा सा टाइम जो है इनकी मम्मी के साथ बैठ के या अपनी सास के साथ बैठ के स्पेंड करेंगे। मुझे तो कुछ मामले में ना मामला ठंडा ठंडा सा लग रहा है, क्योंकि इनकी सास का भी ना वो रवैया नहीं लगा जो इससे पहली बार जब आए थे ना तब जो था। और एंडिंग में बैठ के जो है वो दिखा दिए जो वहाँ से उनको डिस्काउंट में मिली हैं या फ्री में मिले हैं या कोलैब में मिले हैं, जैसे भी मिले हैं, वो लखनवी कुर्ती जो इनको गिव अवे में देनी है। तो देख लिया इनके व्लॉग्स का क्या हिसाब किताब रहता है और इनका ससुराल में क्या हिसाब किताब रहता है। और ऐसे लोगों को जो लोग जो है इनको देखकर, जो नई लड़कियां हैं ना, मुझे तो उनके लिए सोच सोच कर ये डर लगता है कि क्या ही इससे सीखेंगी, क्या अपनी घर गृहस्थी कैसे संभालेंगी। ये सोच लेंगी ना जैसे इनकी निभ गई है हमारी भी निभ जाएगी। तो बुरा लगता है मुझे ये क्या इन्फ्लुएंस कर रही है और क्या चीज़ें ये गलत चीज़ें समाज को परोस के दे रही है। और उसके बाद भर भर के ज्ञान दे रही है कि ऐसे करो वैसे करो, मैंने लाइट बंद कर दी थी लेकिन मेरी एक बात रह गई थी, आपके आसपास में जो भी लोग रहते हैं तुम क्यों नहीं बताती कि तुमने फ़ितर ज़कात के पैसे निकाले हैं जिससे तुमने ये सारा सामान जो है इतना सारा भरवाया है, क्योंकि तुम्हारी जितनी कमाई के हिसाब से तो ये बहुत बहुत कम है उसके हिसाब से। तो जितना राशन तुमने यहाँ पर कर रखा था ना उसका हिसाब दो, लोगों में पैसे बांटो, लोगों की ईद अच्छे से मनाने दो, लोगों को मौका दो, अपने subscriber ओं से भी पूछो, उनसे भी पूछो कि उनमें से किसी को ज़कात के पैसे अगर चाहिए ईद मनाने के लिए तो वो तुमसे कांटेक्ट करें, तुम उनको जो है पेटीएम गूगल कुछ भी आप कर सकते हो जिससे कि वो भी बहुत अच्छी तरीके से मना सकें। ये तो हो गए आपके गांव के लोग, लेकिन जितने आपके subscriber हैं जो बेचारे लोअर मिडिल क्लास से हैं या उससे भी नीचे के उससे भी नीचे की क्लास के हैं, जिनको शायद ही बहुत सारी चीज़ें जो है नसीब हों ईद पे, शायद एक जोड़ी कपड़ा भी ना वो बना पाएँ, इतनी भी हालत ऐसी होती है, लेकिन फिर भी तुम लोगों के व्लॉग्स देखते हैं, तुम्हें पसंद करते हैं, तो आज जिस जगह पे तुम बैठी हो ना उन्हीं लोगों की वजह से है, तो उन लोगों को भी आपका अपना ये पैसा देना और उसमें से शेयर करना बहुत, मुझे तो ऐसा लगता है कि वो शायद ज़्यादा अच्छी चीज़ होगी अगर आप इस तरह से बांटेंगे तो। राशन आपने लोकल में बांट दिया तो जो भी पैसा आपका अमाउंट है वो थोड़ा थोड़ा पैसा अगर आप आठ आठ नौ नौ हज़ार रुपये पाँच पाँच हज़ार रुपये भी अगर आप आठ दस लोगों को भी देंगे अपने subscriber में से तो न जाने कितने लोगों की अच्छी ईद मन जाएगी। अगर आपको समझ में आया तो प्लीज़ ज़रूर इस बात को ज़रूर एक बार कंसिडर कीजिएगा। और जो दूसरों को सीख दे रही है ना, एक बार अपने भाई को भी सीख दे दें कि वो भी कुछ ऐसे अच्छे काम करें, लोगों में इस तरह से दे, क्योंकि अब गिन चुना के रह कितने गए हैं, चार रोज़े ही रह गए हैं। आप अगर चार रोज़ों में भी नहीं दे पाए, ईद के दुकाने की नमाज से पहले ही देंगे तो क्या ही किसी के नेग लगेंगे। वो जो कोई ईद का सामान लाएगा तो कम से कम एक दिन पहले दो दिन पहले तो लाएगा ना, या कपड़े भी लाएगा तो एक दिन पहले दो दिन पहले तो लाएगा। तो हो सके तो उनको भी ये सब चीज़ की अकल दीजिएगा जो अकल आप अपनी जनता को दे रहे हो। तो भाई ये था मेरा एक रिएक्शन video, पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो subscribe कीजिएगा, और मेरे थ्रू अगर आपको कोई नई इन्फॉर्मेशन मिली है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि वो आपको कैसी लगी। मिलती हूँ आपसे एक और नई video के साथ, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक।